इनावन एंकाउंटर स्पेशलिस्स सर्फ मोस्ट डेंजरिस क्रिमिनल्स को बहादोरी से एंकाउंटर करके ही ये हीरोज बने अरे एसबी के नाम पे हम लोगन के अमराज मिला है तोसे एसबी का ट्रांसफर हो जागा ना एंकाउंटर का मतलब दोस्तों साउथ की एक और खतननाक मूवी एंड सुपरिस्टार रजिनी कांथ के केरियर की एक और जबरदस्त पैन इंडिया मूवी जिसका नाम है विटाइयन और इस मूवी का इंतिजार तो आप सभी लोग कर रहे होंगे तो फाइनली दोस्तों इस मूवी को लेकर बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है तो सारी जानकारी के लिए इस वीडियो को लाइक करके आखिर तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि साउट की एक नए मूवी आज की दिन हिंदी डर्द में अवेलेबल होच की है जिसको आप अभी अपने मूबाइल पर भी देख सकते हो तो दोस्तों वेटाइयन जो के एक एक एक्शन थेलर मूवी है जिसके लीड डोल में आप सुपरिश्टार जिनी कांत, मंजू वारियर, अमिताब बच्चन, राना दगुपती और फाहत फाजिल जैसे बड़े बड़े सुपरिश्टार को देख पाओगे तो आप अंदासर लगा सकते हैं कि ये मूवी कितनी जबरदस्त होने वाली है और अगर बात करें इस मूवी की स्टोरी की तो खबरों की माने तो इस मूवी की कहानी आधारित है एक ऐसे पुलीस ओफिसर पर जो के अपने कैरियर में बहुती ज़ादा शूट आउट करता ह और क्रिमिनल को दोड़ा दोड़ा कर जान से मार देता है क्योंकि उस पुलीस ओफिसर का ऐसा मानना है कि जो बड़े बड़े क्रिमिनल्स हैं जो मडर करते हैं रेप करते हैं उनका सफाया बहुती ज़रूरी है ताके और नए क्रिमिनल ना पैदा हो सके लेकिन उसके रिट कर दिया जाता है लेकिन इस मोवी की स्टोरी उतनी सिंपल नहीं है जैसा के आपको सुनने में लग रही होगी बलकि इस मोवी के अंदर कई सारे ट्विस्ट एंटरंस देखने को मिलेगे और अगर बात करें वेटाइयन मोवी से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट की तो उससे पहले आप हमें कमेंट करके जरूर बताना कि आज का हमारा सवाल है कि सुपर इस्टार रजनी कांत ने अब तक टोटल बालीवुड में कितनी मोवी के अंदर काम किया है या फिर उन्होंने बालीवुड के अंदर एक भी मोवी के अंदर काम नहीं किया आप हमें नीचे कमे के हिंदी टेलर को भी रिलीज कर दिया गया है और टेलर बहुती ज़ादा प्रामिसिंग नजर आ रहा है लेकिन टेलर के अंदर बहुती कुछ रिवील नहीं किया गया है बलके सब कुछ छुपाया गया है ताकि जो बड़े-बड़े सर्प्राइस हैं वो आपको पूरी डप्ड में available हो चुकी है तो सुपरिश्टार विशाल की एक्षन थी लर मुवी जिसका नाम है रथनम अगर आप इस मोवी को अभी हिंदी डप्ड में देखना चाहते हो तो यह मुवी जीयो सिनेमा एप पर अवेलबल हो चुकी है हिंदी डप्ड में वहां पर आप इंजॉ कर सकते हो